Hello students, today I am going to start chapter 3 Ranga's Marriage from class 11 Snapshots English book. This is very interesting and humorous story. इस स्टोरी में कुछ सोशल प्रॉब्लम को डिस्कस किया गया है। पहला है बिलीफ इन एस्ट्रोलॉजी। पहले के लोग एस्ट्रोलॉजी में इस कदर विश्वास करते थे कि पत्रा देखने वाले लोग बेवकूफ़ बनाकर पैसे ऐंठते थे। दूसरी समस्या जो दिखाई गई है वो है चाइल्ड मैरिज। पुराने ज़माने में अरेंज मैरिज होते थे, आज भी होते हैं, परंतु पहले कुछ ज़्यादा ही था। लड़का लड़की को नहीं जानता था और लड़की लड़के को कोई जानकारी नहीं रखती थी। अचानक मंडप में उनकी मुलाकात होती थी, फिर किस्मत में जो आता था उसे स्वीकार कर लेते थे। परंतु आज का समय बदल गया है। तीसरी समस्या जो उठाई गई है वो है इंग्लिश का ज्ञान। पहले बहुत कम लोग इंग्लिश जानते थे, परंतु समय बदलता गया और लोग पश्चिमी सभ्यता से प्रभावित होने लगे। चौथी समस्या जो डिस्कस की गई है वो है संस्कार। पहले के लोग बहुत संस्कारी थे, बड़ों की इज्जत करते थे। नैरेटर भी ये मानता है कि लोगों में संस्कार अब कम हो गया है। जो मेन कैरेक्टर है वो है रंगा, जो बेंगलोर पढ़ने के लिए जाता है। यह गांव में पहली बार हो रहा है कि कोई पढ़ाई के लिए शहर जा रहा है। दूसरा जो कैरेक्टर है रत्ना है, जिसमें, जिससे र-, रंगा की शादी होती है। और तीसरा जो मेन कैरेक्टर है श्यामा, जो स्टोरी का नैरेटर है, मैच मेकर भी है और गांव की चिंता करता है। एक और कैरेक्टर है गुंडा भट्टा, जिसका रोल कम है। तो आइए देखते हैं story. Ranga the accountant son is one of the rare breed among the village. Ranga जो है वो अकाउंटेंट का लड़का है, वो एक ऐसा लड़का है जिसको कि पढ़ाई के लिए उसको बाहर भेजते हैं। Pursue his studies. When he returns to his village, और जब पढ़ करके वापस आता है बेंगलोर से, पढ़कर वापस आता है तो भीड़ उसको देखने जाती है। लोग उससे देखने जाते हैं कि रंगा बदल तो नहीं गया है, और, अ, मैरिज, शादी को लेकर के उसका क्या विचार है, ये भी नैरेटर जानना चाहता है। जो नैरेटर है उसका नाम है श्यामा, और श्यामा गांव में ही रहता है, मतलब गांव का एक पर्सन है श्यामा, और वो सब ये चा-, सारी चीज़ें देखता है और फिर वो आगे का प्लान बनाता है। तो रंगा अकाउंटेंट का लड़का है और वो बेंगलोर पढ़ाई के लिए जाता है। When you see the title some of you may ask Ranga's marriage. कह रहा है कि जब आप ये टाइटल देखेंगे तो आप कहेंगे कि इसका टाइटल Ranga's marriage क्यों है, क्यों नहीं इसका टाइटल रंगनाथा विवाह या रंग, रंगनाथा विजया है। तो फिर मैं ये बताऊँ, नरेटर कह रहा है कि मैं ये बता रहा हूँ कि ये जो स्टोरी है वो कोई, कोई बड़े राजा महाराजा की स्टोरी नहीं है।
जगन्नाथ विक्ट्री या गिरजा कल्याण, इस तरह के टाइटल हम नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ये जो स्टोरी है ये हमारे रंगा की कहानी है, जो कि एक गांव में रहने वाला एक छोटा एक संस्कारी लड़का है, इसलिए कोई भी इसका कोई फैंसी टाइटल नहीं रखा गया है। गांव का नाम है होसाहल्ली। क्या है जो गांव का नाम है होसाहल्ली, तो पूछ रहा है क्या आपने गांव का नाम सुना है? What a pity but it is not your fault. कहा आपने गांव का नाम नहीं सुना होगा क्योंकि यह आपकी गलती नहीं है। There is no mention of it in geography book. कह रहा गांव का जो मेंशन है, गांव की, गांव के बारे में किसी भी ज्योग्राफी बुक में नहीं लिखा गया। अगर आप गांव का नाम नहीं जानते हैं, होसाहल्ली गांव का नाम, तो इसका मतलब ये आपकी गलती नहीं है, क्योंकि गांव के लोग ही ऐसे हैं। वो बहुत ही परेशान है नरेटर ये सोच के कि गांव के लोग अपने गांव की बात दूसरे शहर तक नहीं ले जाते हैं, प्रचार नहीं करते हैं, और जबकि जो बाहर पढ़ने जाता है वो वहाँ की सभ्यता उठा के ले आता है, लेकिन गांव का जो संस्कार है वो शहरों तक नहीं जा पाता है, बाहर नहीं जा पाता है। इसीलिए होसाहल्ली गांव के लोग अपने गांव का प्रचार नहीं करते हैं और नरेटर इस बात को लेके बहुत दुखी है। कह रहा है कि अगर आपने होसाहल्ली का नाम नहीं सुना है तो ये आपकी गलती नहीं है, बल्कि इसलिए नहीं सुना होगा क्योंकि किसी भी ज्योग्राफी बुक में इसका नाम मेंशन नहीं किया गया है, किसी भी बुक में किसी भी नॉवल लिखने वाले ने इसको नहीं बताया है, कहीं भी इसका मेंशन नहीं किया गया है। और वो कह रहा है कि जो हमारे खुद के यहाँ के लोग हैं वो भी इस गांव को भूल गए हैं। There is no mention of it in geography book. Those Saheb in England, का इंग्लैंड में रहने वाले जो राइटिंग करते हैं वो भी इस गांव का जिक्र किसी बुक में नहीं किए हैं। हमारे अपने जो लोग हैं वो भी इसके बारे में भूल गए हैं। You know how it is, they are like the flock of sheep. कह रहा है कि यहाँ के जो लोग हैं होसाहल्ली के लोग, वो भेड़ों के झुंड के समान हैं। अगर एक भेड़ गड्ढे में जाएगी तो बाकी भी गड्ढे में जाएंगे। यानी अधिकतर जो इसमें इलिटरेट है और उनको ये नहीं पता है कि गांव में कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, उन गांव की बातों को बाहर ले जाना चाहिए। और यही बताया कि किसी जोग्राफर ने इसका मेंशन नहीं किया है, ना तो किसी कार्टोग्राफर ने मैप में इसका उल्लेख किया है। कार्टोग्राफर वो होता है जो मैप बनाता है, तो कार्टोग्राफर ने भी होसाहल्ली गांव को मेंशन नहीं किया है, ना तो किसी जोग्राफर ने अपनी बुक में लिखा है और ना तो किसी नॉवेल लिखने वाले ने अपने बुक में मेंशन किया है। यही वजह है कि होसाहल्ली के बारे में बाहर के लोग नहीं जानते।
फिर कह रहा I started somewhere and then went off. कह रहा है कि मैं अब दूसरी बात करने लगा क्योंकि मुझे Ranga's marriage के बारे में बात करना है। If the state of Mysore is to Bharatvarsh, कह रहे कि अगर मैसूर राज्य में, मतलब जो भारतवर्ष है हमारा, उसमें मैसूर राज्य है और मैसूर राज्य में एक स्वीट बहुत ही पॉपुलर है, उस स्वीट का नाम है करिगा डब्बू। का भारतवर्ष में मैसूर राज्य है और मैसूर राज्य में करिगा डब्बू स्वीट बहुत फेमस है और ये फेस्टिव मील है, किसी भी फेस्टिवल में इसको बनाया जाता है, खाया जाता है। लेकिन जो करिगा डब्बू है वो तो पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध है, लेकिन मैसूर राज्य में ही होसाहल्ली भी आता है। तो होसाहल्ली को लोग क्यों नहीं जानते हैं? वो इस बात को लेकर परेशान है कि एक छोटी सी मिठाई जो कि मैसूर राज्य में है उसको सभी लोग जानते हैं, लेकिन उसी मैसूर राज्य में ये जो गांव है होसाहल्ली भी पड़ता है, इसको लोग क्यों नहीं जानते हैं? क्योंकि गांव के लोग भेड़ों के झुंड के समान हैं, गांव की बात को बाहर तक नहीं ले जाते हैं। गांव में बहुत सी अच्छी चीज़ें हैं जिसको वो लोग नहीं जानते हैं, उसका इम्पोर्टेंस नहीं समझते हैं। तो नरेटर कह रहा है कि सिर्फ मैं ही नहीं हूँ जो गांव को लेकर चिंतित हूँ, बल्कि एक और व्यक्ति है, उसका नाम है गुंडा भट्टा, वो डॉक्टर है। कह रहा है वो भी हमारी बात से सहमत है, ही एग्रीज विथ मी, और वो कुछ जगहों पर घूम भी चुका है, इंग्लैंड तक नहीं गया है, लेकिन अगर उससे कोई पूछता है कि आप इंग्लैंड क्यों नहीं गए, तो कहता है no Ananya, I have left that to you. कहा नहीं, ये तो मैंने आप पे छोड़ दिया है, आप जाके घूमिए। फिर वो कहता है कि मेरा जो आदत है वो फ्ली पेस्टर डॉग जैसा नहीं है। बहुत ही अच्छा इसमें लिटरेरी लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है ताकि थोड़ा सा व्यंग्यात्मक और थोड़ा स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाया जाए। तो running around like a flea pestered dog, वो गुंडा भट्टा कह रहा है कि जो फ्ली पेस्टर डॉग है वो मेरी आदत नहीं है। जैसे फ्ली पेस्टर्ड का मतलब क्या है कि जिस कुत्ते के शरीर में कीड़े पड़ जाते हैं वो कुत्ता एक ही जगह घूमता रहता है। तो कह रहा है ये मैं, मेरी आदत ये नहीं है, बल्कि मैं बाहर जाके थोड़ा बहुत घूमा भी हूँ। We have, अब बताता है, ये बताता है नरेटर कि होसाहल्ली गांव में क्या-क्या विशेषताएं हैं, आखिर क्यों होसाहल्ली को बाहर के लोगों को जानना चाहिए, उसमें कुछ ऐसी क्वालिटीज़ है जो गांव के लोग नहीं जानते हैं। तो बताता है कि नरेटर का कहना है कि जो होसाहल्ली है इसमें कुछ आम के पेड़ ऐसे हैं जो कि स्पेशल है। Come visit us and I will give you raw mango. तो नरेटर कहना है, का कहना है कि आओ मेरे गांव में और मैं तुम्हें एक कच्चा आम दूंगा। Do not eat it, कह रहा कि ये कितना खट्टा है कि आप इसको काट नहीं सकते, बस जैसे ही उसको एक कट करेंगे आप, ये जो खट्टापन है आपके दिमाग में चला जाएगा। तो नरेटर कह रहा है मैं भी एक खट्टा मतलब एक आम लाया और उसकी चटनी बनाई, लेकिन उसको खाने के बाद मुझे कफ हो गया, खांसी हो गई। तो जब मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कहा कि ये स्पेशल काइंड का स्पेशल फ्रूट है, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा खट्टापन है। लेकिन गांव के लोगों को ये नहीं पता, गांव के लोग इसको बेकार का चीज़ समझते हैं। तो नरेटर ये कहना चाहता है कि अगर उसके अंदर एक ख़ास क्वालिटी है तो उसको एक कॉमर्शियल वे में यूज करना चाहिए। उसका हम पिकल्स बना सकते हैं या उसका हम जेली बना सकते हैं, लेकिन गांव के लोगों को लगता है कि ये बेकार है। तो इस तरह से एक और भी चीज़ है, जैसे आम है उसी तरह से एक क्रीपर भी है। कह रहा है एक क्रीपर है जो कि गांव के तालाब में उगता है और वो क्रीपर के पत्ते इतने बड़े हैं कि उसका उपयोग थाली की जगह पे किया जा सकता है। नरेटर का कहना है कि अगर आप गांव के तालाब में नहाने जाते हैं तो आपको इस बात को लेके परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आप दोपहर का खाना किस पे खाएंगे। कहा कि आप तालाब से एक पत्ता तोड़ लीजिए और उस पर आप सर्व कर सकते हैं, उस पर आप खाना खा सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो गांव के लोगों को नहीं पता है। और श्यामा जो नरेटर है उसका ये कहना है कि गांव के लोगों को भी इस तरह की क्वालिटीज़ को बाहर तक ले जाया जाना चाहिए। अब श्यामा जो नरेटर है उसका ये कहना है कि इंग्लिश की जानकारी के बारे में कह रहा है कि दस वर्ष पहले इंग्लिश बहुत कम लोग जानते थे, होसाहल्ली में इंग्लिश जानने वाले बहुत कम थे। और उस कंडीशन में जो अकाउंटेंट था, गांव का अकाउंटेंट, उसने अपने लड़के यानी रंगा रंगा को पढ़ाई के लिए बेंगलोर भेजा। अब यहाँ से असली कहानी शुरू होती है। जो मेन कैरेक्टर है रंगा, तो रंगा के जो फादर हैं अकाउंटेंट, तो अकाउंटेंट ने यानी रंगा के फादर ने रंगा को आगे की पढ़ाई के लिए बेंगलोर भेजा। लेकिन उस समय इंग्लिश बहुत कम लोग जानते थे। आज बहुत लोग इंग्लिश जानते हैं। कहा जब हॉलीडेज़ होता है तो बच्चे घर पे आते हैं और इंग्लिश में बात करते हैं। जब वो कन्नड़ में बात करते हैं तब भी इंग्लिश शब्दों का प्रयोग करते हैं। जब उन्होंने कहा कि अब बहुत ही समय बदल गया है, लेकिन एक घटना बता रहा है नरेटर जो कि दस साल पहले हुआ था। कहा the other day I was Rama Rao's house. कहा एक दिन मैं रामा राव के घर के सामने था और वहाँ पर एक लकड़ी बेचने वाली औरत आई। रामा राव का लड़का बाहर निकला पैसे देने के लिए और उसने कहा कितने पैसे हुए, तो औरत ने कहा फोर पाइस हुआ।
तो उस लड़के ने, रामा राव के लड़के ने कहा, यानी रंगा ने कहा कि मेरे पास चेंज नहीं है। क्या मेरे पास चेंज नहीं है? कल सुबह आओ। तो वो औरत ये नहीं समझ पाई, उसको लगा कि कोई गाली उली दे रहा है और बड़बड़ाते हुए चली गई। तो कहने का मतलब ये है कि उस समय लोग इतना कम इंग्लिश जानते थे कि चेंज का मतलब भी नहीं जानते थे। नरेटर को भी नहीं पता था कि चेंज का मतलब क्या होता है। फिर वो रंगा के पास गया तो समझ में आया कि चेंज का मतलब ये होता है। This priceless commodity the English language was not so widespread. का दस वर्ष पहले इंग्लिश की जानकारी बहुत कम लोगों की थी। इसीलिए रंगा जब बेंगलोर से पढ़कर आया तो ये एक बहुत बड़ी घटना थी। लोगों को लगा कि अकाउंटेंट का लड़का शहर से आया है तो ज़रूर उसके संस्कार बदल गए होंगे। इसलिए रंगा को छूने, उससे बात करने के लिए लोग वहाँ पहुँचे। रंगा जब बेंगलोर से आया तो उससे मिलने के लिए, उसका चेहरा देखने के लिए लोग उसके घर पर पहुँचे और उसके घर के सामने पूरी भीड़ लग गई गांव वालों की। का नरेटर भी वहाँ पर चला गया और देखा कि यहाँ पर क्या हो रहा है। उसने पूछा कि यहाँ पर इतनी भीड़ क्यों है? तो एक छोटा बच्चा जिसके पास दिमाग नहीं था, उसने कहा कि, मतलब नरेटर ने पूछा क्या यहाँ पर ब, कोई बंदर वंदर आया है? क्या बंदर का कोई प्रोग्राम हो रहा है? तो उस लड़के ने कहा अगर बंदर का प्रोग्राम हो रहा है तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? यानी उसके अंदर संस्कार नहीं था, उसके पास मैनर नहीं था, उसको नहीं मालूम था कि बड़ों से कैसे बात करते हैं। तो वहाँ बहुत से लोग थे जो रंगा से मिलने आए थे। रंगा बाहर निकला और उसने हर व्यक्ति से, हर लोगों से अच्छे से बात किया। और वो जो उसकी गली थी, यानी जहाँ पर रंगा का घर था, वो ब्लैक होल ऑफ कलकत्ता बन गया था। यानी इतनी भीड़ जमा हो गई थी जैसे लग रहा था कि कलकत्ता की कोई तंग गली है। और वो क्या करने आए थे? वो रंगा से मिलने आए थे कि रंगा कहीं बदल तो नहीं गया है, क्योंकि गांव वालों को ऐसा लगता था कि जो शहर से वापस आता है उसमें उसके संस्कार बदल जाते हैं, वो शहर का संस्कार लाता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, रंगा में कोई चेंजिंग नहीं हुआ था। छः महीने पहले रंगा गया था और जब वापस आया तो बहुत ही अभी भी उसके अंदर संस्कार था। एक बूढ़ी औरत उसके पास गई और उसने उसके जनेऊ को, जो कि सैक्रेड थ्रेड होता है, उसको टच करके देखा और फिर उसने कहा कि रंगा भी बदला नहीं है, उसने अपना धर्म नहीं भूला है। तो इस तरह से सबको विश्वास हो गया कि रंगा बदला नहीं है। जब सभी लोग वहाँ से चले गए तो नरेटर भी वहाँ पर गया और नरेटर ने थोड़ा हंसी मजाक किया, कहा कि how are you Rangappa, Rangappa तुम्हारा क्या हाल है।
और उसने न सिर्फ नमस्कार किया बल्कि पैर भी छुआ। मतलब नरेटर कह रहा है कि जब भीड़ चली गई तो वो भी हाल चाल लेने गया तो देखा कि रंगा ने बहुत आदर से नमस्कार किया और कहा कि मैं आपके आशीर्वाद से ठीक हूँ। I must draw your attention. अब नरेटर कह रहा है कि मैं रंगा के करेक्टर के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। कहा कि ही न्यू that, उसको पता था कि किस तरह से लोगों से बात करनी चाहिए। And rightly address people's worth, वो लोगों के इम्पोर्टेंस को समझता था। न सिर्फ उसने नमस्कार किया बल्कि उसने मतलब आजकल के बच्चों की तरह नमस्कार नहीं किया जो कि एक पोल की तरह खड़े हो जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे उनके शरीर में कोई ज्वाइंट ही नहीं है और वो अपने शरीर को झटका देते हैं जैसे कोई वॉकिंग स्टिक हो। Not did he merely fold his hand, मतलब न सिर्फ उसने अपने हाथ जोड़े बल्कि वो झुककर मेरे पैर भी छुआ। तो फिर नरेटर ने आशीर्वाद दिया कि तुम्हारी शादी शीघ्र हो। और इस तरह से थोड़े बात करने के बाद नरेटर वहाँ से चला आया। That afternoon when I was resting, फिर जब दोपहर में नरेटर रेस्ट कर रहा था तो उसने देखा कि रंगा आया उसके घर में और वो दो संतरे लाया है। तो कितना जेनरस आदमी है, कितना ये कल्चरल फेलो है। नरेटर ने देखा कि श्यामा ने देखा कि पहले तो वहाँ पर उसके घर के पास उसने पैर छू के नमस्कार किया और दूसरा दोपहर में दो संतरे लाए। तभी वो समझ गया कि बहुत संस्कारी लड़का है और इस संस्कारी लड़के की शादी अवश्य हो जानी चाहिए ताकि ये समाज की, परिवार की सेवा कर सके। तो नरेटर बहुत ही प्रभावित हो गया उसके संस्कार से और उसने सोचा कि इसके पहले कि लड़का बिगड़ जाए उसकी शादी तुरंत करा देनी चाहिए। तो फिर उसने, नरेटर ने रंगा से पूछा कि Rangappa, when do you plan to get married, तुम कब शादी करोगे? तो अब यहाँ पर रंगा ने जवाब दिया कि I am not going to get married now. उसने कहा कि अभी शादी करने का मेरा कोई विचार नहीं है। उसने कहा कि अभी मेरा कोई विचार नहीं है। तो पूछा क्यों नहीं? तो फिर रंगा ने कहा कि मुझे सही लड़की की तलाश है। और उसने कहा कि I know an officer who got married only six month ago. कहा मैं एक ऑफिसर को जानता हूँ जो कि छः महीने पहले शहर में शादी किया। वो तीस साल का था, उसकी वाइफ ट्वेंटी फाइव की थी और वो बहुत अच्छे से रह रहे थे। They will be able to talk, और दोनों एक दूसरे से अच्छे से बात कर रहे थे। तो इसलिए रंगा पूरी तरह से ये सोच लिया था, क्योंकि वो संस्कार उसका नहीं बदला था, लेकिन शादी को लेकर के वो शहरी कल्चर को मतलब उसने अडॉप्ट किया था। उसको लगा था कि शहर में जो मैच्योर हो जाते हैं तब शादी करते हैं, इसलिए उसने जवाब दिया कि अभी वो शादी नहीं करेगा, क्योंकि गांव में एक व्यक्ति थे, ऑफिसर थे, वो जब तीस साल के हुए तो उन्होंने पच्चीस साल के एक लड़की से शादी की।
तो रंगा ने कहा कि मान लो मैं किसी छोटी बच्ची से शादी करूं और मैं कुछ और कहूं वो कुछ और समझे। फिर रंगा ने कहा कि अभी हाल ही में उसने शकुंतला, दुष्यंत शकुंतला का एक नाटक देखा, का शकुंतला जो कालिदास ने लिखा है, वो दुष्यंत शकुंतला का नाटक देखा और उसमें दुष्यंत और शकुंतला काफ़ी मैच्योर थे। तो इस तरह से वो पूरी तरह प्रभावित हो गया और उसने डिसाइड कर लिया कि या तो शादी तब करे तो जब कोई व्यक्ति मैच्योर हो जाए, नहीं तो हमेशा मतलब कुंवारा रहे। कहा या तो शादी अगर करे तो मैच्योर होने पे करे, नहीं तो कुंवारा ही रहे। इस तरह से जो उसके आइडियाज़ थे ये सुन करके श्यामा नैरेटर बहुत ही दुखी हो गया, क्योंकि वो देख रहा था कि रंगा बहुत संस्कारी है तो उसके हाथ सामाजिक बंधन में बांध देना चाहिए, शादी करा देना चाहिए। लेकिन अभी रंगा कह रहा था कि जब ये मैच्योर हो जाएगा तब शादी करेगा, तो श्यामा के प्लान पे पानी फिर गया। मतलब श्यामा का जो सपना था कि उसकी शादी करा देना चाहिए वो लगभग फेल होने लगा। तो फिर नैरेटर ने पूछा कि क्या और कोई वजह है? तो फिर रंगा ने जवाब दिया, a man should marry a girl he admires. एक आदमी को उसी शादी करनी चाहिए उस लड़की से जिसको वो जानता हो। What we have now arrange marriages का अभी हमें हम हमारे समाज में अरेंज मैरिजेज हैं, और मान लो वो किसी छोटी बच्ची से शादी कर ले और उसके फेस पर मिल्क के स्पॉट लगे हों, यानी वो अपना फिंगर भी आ, काटना ना जानती हो, तो इस तरह से उसका जो विचार ये था कि छोटी बच्ची से शादी नहीं करना चाहिए। One a neem fruit the other a bitter gourd. फिर एक में एक मुहावरा यूज किया गया है, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, जैसे कोई करेला तो कड़वा होता ही है, लेकिन अगर नीम पे चढ़ा दिया जाए तो उसका कड़वापन बढ़ जाता है। यानी मान लो कोई छोटी बच्ची है और उससे कोई शादी करे और उससे कुछ कहे और समझे कुछ और, इसलिए उसके अंदर मैच्योरिटी जब तक नहीं रहेगी शादी नहीं करनी चाहिए। तो रंगा ने कहा कि यही उसका विचार है। I was distress the boy that the boy who I thought would make a good husband. तो श्यामा ने, श्यामा काफ़ी दुखी हो गया। वो सोचा कि जिसको एक गुड हस्बैंड बनाना चाहता था वो तो बैचलर होने के बारे में सोच रहा है। मतलब श्यामा ने सोचा था कि उसको एक अच्छा पति संस्कारी है, समाज की सेवा करेगा, लेकिन रंगा का जवाब तो कुछ और ही था। उसके बाद श्यामा ने अपना एक प्लान तैयार किया और डिसाइड कर लिया कि वो रंगा की शादी ज़रूर कराएगा। अब रामा राव की एक भतीजी थी जो इलेवन ईयर्स की थी और उसके साथ रहती थी, जिसका नाम रत्ना था, अभी आगे आएगा। तो जो रामा राव की भतीजी थी वो इलेवन ईयर्स की थी और उनके साथ रहती थी। वो एक बड़े टाउन में भी हो आई थी और वो वीणा और हारमोनियम बजाना जानती थी, उसकी बहुत अच्छी आवाज़ थी। तो श्यामा ने डिसाइड किया कि रंगा की शादी रत्ना से ही होना चाहिए, लेकिन किस तरह होना चाहिए इसके लिए उसने प्लानिंग किया। उसके जो पेरेंट्स थे रत्ना के, उनकी डेथ हो गई थी और अंकल ने उनको पाला पोसा था। तो Ranga was just the boy, Ranga एक परफेक्ट उसके लिए लड़का था और रत्ना एक सुटेबल ब्राइड थी। Since I was a frequent visitor, तो श्यामा कहता है, नरेटर कहता है कि चूँकि मैं रामा राव के घर हमेशा आता जाता था तो रत्ना मुझसे बहुत घुल मिल गई थी। कहा मैं नाम भूलना मतलब बताना भूल गया, रत्ना उसका नाम था जो कि मैंने पहले ही बता दिया। The next morning I went to their house. तो अब इसकी प्लानिंग शुरू हो जाती है, रंगा और रत्ना की शादी कराना ही है, ये श्यामा ने डिसाइड कर लिया। और फिर जैसे बड़े बुजुर्ग कहते हैं, आ, मतलब चारा डालते हैं और कुछ ऐसा एक माहौल क्रिएट करते हैं जिससे कि लड़का तैयार हो जाए, वैसे एक माहौल बनाने के लिए वो बिल्कुल ही प्लानिंग कर लिया। तो सुबह सुबह नरेटर रामा राव के घर गया और कहा कि रामा राव की वाइफ से कहा कि मैं गांव से बटर मिल्क लाया हूँ, यानी छाछ लाया हूँ, और रत्ना को उसको लेने के लिए भेज दीजिए। तो रत्ना आई, शुक्रवार का दिन था और उसने एक बहुत ही अच्छी साड़ी पहनी थी। जब वो कमरे में आई तो नरेटर ने उससे गाना गाने के लिए कहा और जब वो गाना गा रही थी, Krishna Murti in front of my eyes, ये गाने का बोल था कि कृष्णा मेरी आंखों में। तो Ranga Ranga reach the door, उसी समय उसने रंगा को भी बुला लिया। सबसे पहले इसकी प्लानिंग क्या थी, ये चाहता था कि जैसे वो गाना गाए उसी समय रंगा भी आ जाए और फिर पहली नज़र नज़र में ही उसको देख ले तो उसको थोड़ा पसंद आ जाए। तो जब रत्ना को बुलाया नरेटर ने और उससे गाना गाने के लिए कहा, उसी वक्त उसने रंगा को भी बुला लिया। तो रंगा जैसे ही वहाँ पहुँचा, रत्ना की जो मधुर आवाज़ थी उसके कानों में गूंजी। वो थ्रेशोल्ड पर ही रुक गया और वो नहीं चाहता था कि गाना रुके, बहुत ही प्रभावित हो गया था और वो देखना चाहता था कि, लेकिन उसके अंदर जो उत्सुकता थी कि देखने की कि अंदर ये सिंगर है कौन है, और उसने कमरे में झांक कर देखा। तभी उसकी छाया कमरे में पड़ी और रत्ना को ये समझ में आ गया कि कोई स्ट्रेंजर वहाँ पे खड़ा है और वो गाना रोक दी। अब इसको आम खाने से कंपेयर किया है नरेटर ने, जो कि बड़े मजाकिया अंदाज में कह रहा है कि जब रंगा वहाँ पहुँचा और रत्ना का बहुत ही अच्छा गाना चल रहा था तो पहले तो गाने से बहुत प्रभावित हो गया, लेकिन जब उसके अंदर एक क्यूरियोसिटी आ गई कि उस सिंगर को देखना चाहिए और सिंगर को देखने के लिए अंदर झांका और उसकी जो छाया थी वो अंदर पड़ी और रत्ना को समझ में आ गया कि कोई बाहर भी खड़ा है तो उसने गाना रोक दिया। अब यहाँ पर आम खाने से यहाँ पर कंपेयर किया है कि मान लीजिए कि आप बहुत ही अच्छे क्वालिटी का आम खा रहे हैं, उसके छिलके उतार के निकाल रहे हैं और बहुत ही जूसी फ्लेश है, और अचानक वो आम आपके हाथ से छूटकर ज़मीन पर गिर जाए तो आपको क्या महसूस होगा? तो रंगा के चेहरे पर ही ऐसे ही भाव आ गए। जब अचानक गाना रुक गया तो वैसे ही उसके चेहरे पर भाव आ गए जैसे आम खाने वाले के हाथ से आम छूटकर ज़मीन पर गिर जाता है। फिर उसने कहा कि you send for me, उसने श्यामा से कहा आपने मुझे बुलाया है। रत्ना स्टूड इन डिस्टेंस, कुछ दूरी पर रत्ना भी खड़ी थी। रंगा लगातार उसको देखे जा रहा था और रत्ना बहुत एम्बेरस्ड हो गई थी, कोई भी एक दूसरे से बात नहीं कर रहा था। तो रंगा ने कहा कि it was my coming in that stop the singing, कहा मेरे आने से ही गाना रुक गया है, अब मैं जा रहा हूँ। वर्ड्स मियर वर्ड्स, मतलब उसने ये सिर्फ शब्द कहे लेकिन वहाँ से वो हिल नहीं रहा था। तो कह रहा है कलयुग के ज़माने में आप कैसे ऐसे शब्दों से उम्मीद कर सकते हैं कि कोई कह रहा है कि मेरे आने से ही गाना रुक गया, मुझे चलना चाहिए, लेकिन वहाँ से वो हिल भी नहीं रहा है। फिर कुछ देर के बाद उसने रंगा ने पूछा कि who is that girl Swami, कहा कि ये स्वामी ये कौन लड़की है, who is that inside. अब यहाँ पर शेर और बकरे से कंपेयर किया है नरेटर, जो कि बहुत मजाकिया है। The lion wanted to know, अब यहाँ पर रंगा को लॉयन मान लिया है और रत्ना को ही गोट यानी बकरा मान लिया है। जैसे शेर जानना चाहता हो कि कौन बकरा अंदर छिपा हुआ है। Who had taken shelter in the temple, does it matter who I am, I am a poor animal who has already eaten nine lions. तो बकरे ने जवाब दिया कि तुम्हें इससे क्या मतलब है कि मैं कौन हूँ, मैं एक ऐसा बकरा हूँ जो नौ शेर खा चुका हूँ, क्या मतलब है इसका। Tell me are you male और फीमेल, पहले तुम बताओ कि तुम मेल हो या क्या फीमेल हो। और जो शेर है वो दुम दबा के भाग गया। मतलब जब आप इसको अभी इसका रियल मीनिंग पता चलेगा।
जैसे जो बकरा है वो रत्ना है, रत्ना को बकरा मान लिया गया है और रंगा को शेर मान लिया गया है। तो शेर अभी बकरे पर झपटने वाला है, तो बकरा जो है वो शेर का भी बाप है। बकरा कहता है कि तुम्हें इससे क्या मतलब कि मैं कौन हूँ, मैं पहले ही नौ शेर खा चुका हूँ। इसका मतलब अनुभव के मामले में बकरा शेर से दो कदम आगे है। वो अनुभव कौन है? वो अनुभव है शादी। रत्ना के बारे में जब नरेटर कहेगा कि वो तो शादीशुदा है, तो रंगा अपसेट हो जाएगा और वहाँ से भाग जाएगा। इस तरह आप समझिए। तो like the he goat I said, what does it matter to either of us who she is, I am already married and you are not marrying kind. तो बकरा, मानो बकरा कह रहा हो कि तुम्हें इससे क्या मतलब कि अंदर कौन है, मेरी शादी पहले ही हो चुकी है और तुम्हारी अभी हुई भी नहीं है। तो अभी नरेटर कहेगा कि उसकी शादी हो गई है, वो झूठ बोलेगा। Very hopefully she is not married then. तो रंगा ने पूछा तो इसकी शादी तो नहीं हुई है ना? His voice did not betray his excitement but I knew it was there. मतलब उसकी आवाज़ में कोई एक्साइटमेंट नहीं था, लेकिन श्यामा को पता चल गया था कि वो एक्साइटेड है। तो she was, she was married a year ago. तो नरेटर ने कहा कि उसकी शादी एक साल पहले हो गई है। अब ये सुन करके रंगा का चेहरा ऐसे हो गया जैसे भुना हुआ बैगन। His face shriveled like a roasted brinjal. फिर रंगा अपसेट हो गया क्योंकि उसने सबसे पहले देखा था रत्ना को, जो कि बहुत उसको पसंद आई थी, लेकिन उसके एक्साइटमेंट को बढ़ाने के लिए नरेटर ने कहा कि उसकी शादी हो गई है। तो अब वो तुरंत वहाँ से जाने लगा, कहा मुझे अब जाना चाहिए, काम है। I went to, इसके बाद अब उसकी प्लानिंग का सेकेंड पार्ट, सबसे पहला जो फर्स्ट इम्प्रेशन उसको दिखाना था कि रंगा रत्ना को पसंद कर ले, वो तो पास हो गया, मतलब उसका मिशन पास हो गया। अब दूसरा जो मिशन था वो था पंडित से जा कर के और कुछ और ज़्यादा कुछ प्लानिंग को आगे बढ़ाना था। तो I went to our Shastri the next morning. Shyama जो नरेटर है वो विलेज शास्त्री, विलेज पंडित के पास गया और कहा कि अपने सारे जो पत्रा वत्रा है इसको तुम तैयार करके रखो। ट्यूटर्ड किया, उसको सिखाया और कहा कि जैसा मैं कहूँगा वैसे ही करना। इस तरह से उसने पत्रा अपना तैयार कर लिया। I found no change in Ranga. जब दोपहर में वो रंगा से नरेटर मिलने गया तो देखा कि उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं आई है और अभी भी वो बेचारा बिस्तर पर लेटा हुआ है, विचारों में खोया हुआ है। तो श्यामा ने उससे पूछा कि तुम कुछ विचारों में खोए हुए हो क्या? तो उसने कहा नहीं, ऐसी कोई बात तो नहीं है। हेडेक, क्या सिर में दर्द है? अगर सिर में दर्द है तो चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। तो किसी बहाने से श्यामा उसको विलेज पंडित के पास ले जाना चाहता है।
तो उसने कहा कि I have no headache, कहा कि मेरे सिर में कोई दर्द नहीं है, ऐसे ही बस थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं है। I went through the same thing when the process of choosing a girl for me was going on. तो नैरेटर ने कहा कि इसी तरह मेरी भी तबीयत ख़राब थी जब मेरे शादी की बात चल रही थी। But I don't think that could be a reason for your present condition. लेकिन मुझे नहीं लगता है कि तुम इस शादी को लेकर के सोच रहे हो, क्योंकि तुमने पहले ही कह चुके हो कि मैच्योर होने पे शादी करोगे। रंगा स्टेयर्ड मी, अब रंगा नहीं समझ पाया कि क्यों, कैसे मेरे दिल की बातें समझ गया। कहा कम let us गो, कहा चलो बाहर चलते हैं, शास्त्री से मिलते हैं। We will find out whether Guru and Shani are favourable for you. हम ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि गुरु और शनि की दशा तुम्हारी सही चल रही है कि नहीं चल रही है। रंगा बिना विरोध के चलने लगा और जब शास्त्री के पास पहुंचा तो शास्त्री ने कहा कि श्यामा से कहा कि बड़े आश्चर्य की बात है, बहुत दिन बाद मिले हो। और जबकि श्यामा अभी उससे कल ही मिला था, लेकिन उसने नकली अपना दिखाया कि बहुत दिन बाद मिले हो। तो I got angry and shouted what this morning. तो वो गलती से बोल दिया आज सुबह तो मिले थे। Shastri completed my sentence, you finish all your work and are now free to visit me. Shastri ने किसी तरह से बहाना किया, कहा कि अब तुम फ्री हुए हो और मुझसे मिलने के लिए। He had not done so I would have ruined our plan by bursting like a grains that are kept in the sun. तो अब जब बोल दिया नरेटर ने कि आज सुबह ही तो मिले थे, तो उसको लगा कि उसका पोल खुल जाएगा, क्योंकि शास्त्री ने कहा कि बहुत दिन बाद आए हो। तो इस तरह से उसको लगा कि उसका प्लान वैसे ही फेल हो जाएगा जैसे कोई अनाज को धूप में सूखने के लिए रख जाए, रख दिया जाए और वो फट जाए। कोई अनाज है जिसको खेतों में डालना है और उसको मान लो धूप में रख दिया जाए और वो फट जाए, तो बोने लायक तो रहेगा नहीं। तो उसी तरह उसको लगा कि कहीं उसकी पोल ना खुल जाए। शास्त्री टर्न रंगा, फिर शास्त्री ने रंगा से पूछा कि ये जो अकाउंटेंट का लड़का है ये गांव कब आया? What can I do, मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ, और ये बहुत कम हमारे पास आता है। तो फिर श्यामा ने कहा कि अपना जो भी पैराफर्नेलिया है, मतलब अपना जो भी पत्रा या जो भी चीज़ है जिसके ज़रिए तुम भविष्यवाणी करते हो वो निकाल लो। रंगा के दिमाग में कुछ चल रहा है और बताओ कि वो क्यों परेशान है, अपने एस्ट्रोलॉजी का टेस्ट करो। तो विलेज पंडित ने कहा कि he took out two sheets of paper, उसने दो आ, पेपर निकाले, कौड़ी निकाले। कौड़ी जो होता है तालाब के किनारे, नदी किनारे होता है, पत्थर जैसा कौड़ी। और उसने ताड़ के पत्ते पर लिखा हुआ कोई एक किताब निकाला। कहा कि हमारा जो एस्ट्रोलॉजी है बहुत पुराना साइंस है, और मैं कभी किसी दिन बताऊंगा। ये हरी कथा नहीं है कि एक कहानी के बाद एक कहानी है, मैं तुम्हें इसके बारे में डिटेल बताऊंगा। शास्त्री ने अपने मन में कुछ बड़बड़ाया, मतलब ऐसे लगा जैसे मंत्र पढ़ रहा हो। और फिर रंगा से पूछा कि तुम्हारा स्टार क्या है, तुम्हारा नक्षत्र क्या है, मतलब तुम्हारी राशि क्या है। रंगा को पता नहीं था। तो फिर कहा कोई बात नहीं। शास्त्री ने कहा कि उसके ललाट को देखा और कुछ कैलकुलेशन किया और कहा कि ये तो सीरियस मामला है, तुम किसी लड़की को लेकर के बहुत परेशान हो। तो रंगा को रहा लगा कि ये बहुत पहुँचे हुए महात्मा हैं और ये कैसे मेरे मन की बात जान गए। और उसको नहीं पता था कि ये सारा तो पट्टी पढ़ा चुका था, श्यामा ने पहले ही बता दिया था। इसी तरह से गांव के जो पंडित होते हैं भविष्यवाणी करते हैं, गांव के क्या हर जगह के जो होते हैं, वो क्या करते हैं कि पहले ही घर के बारे में पता कर लेते हैं और जब वहाँ पे कोई पहुँचता है तो कहते हैं कि तुम्हारे साथ ये हुआ था, तो अगला समझता है कि ये बहुत पहुँचे हुए महात्मा हैं। तो रंगा को भी लगा कि बहुत पहुँचे हुए महात्मा हैं, हमारे मन की बात जान गए। I had been controlling my laughter, तो नरेटर किसी तरह अपनी हंसी को दबाए हुए था। फिर I turn to Ranga, तो रंगा से नरेटर ने कहा कि यही तो मैं भी कह रहा था। Who is the girl? तो नरेटर ने पूछा पंडित से कि ये लड़की कौन है। शा-, शास्त्री कुछ देर के लिए सोचा और कहा कि जो उस लड़की का नाम है वो समुद्र में पाई जाने वाली कोई चीज़ है, या तो कमला, जैसे कमल है, कमल जैसे समुद्र में पाई जाने वाली कोई चीज़ है, समुद्र में तो कमल नहीं उगता, नदी में उगता है। तो या तो कोई मॉस है, मतलब जैसे काई होती है, या कोई समुद्री घास, इस तरह का कोई नाम है। मतलब इधर उधर उनको घुमा रहा था और कह रहा था कि फिर कहा कि हो सकता है अगर कोई मॉस नहीं है या कोई कमला नहीं है तो ज़रूर कोई रत्ना होगा, मतलब कोई रत्न होगा, मतलब समुद्र में पाए जाने वाले जैसे मोती भी पाया जाता है या कोई रत्न पाया जाता है। तो कुल मिलाकर घुमा फिरा कर उसको रत्ना नाम पे आना था। Ratna the girl Rama Rao house. तो फिर नरेटर ने कहा हाँ एक रामा राव के भतीजी है, उसका नाम रत्ना तो है, लेकिन देखो क्या मतलब कोई चांस बन रहा है, कोई संजोग बन रहा है। तो कहा definitely after thinking for some time. तो पंडित ने काफ़ी देर बाद कहा, मतलब काफ़ी सोचने के बाद कहा हाँ बिल्कुल ही संजोग बन रहा है रत्ना के साथ शादी करने का। There was surprise on Ranga's face. अब रंगा आश्चर्य से देख रहा था कैसे ये सब हो रहा है। But that girl is married, लेकिन नरेटर ने कहा कि उसकी शादी तो हो गई है। अब रंगा फिर से उदास हो गया।
तो पंडित ने कहा कि I don't know all that, कहा ये सब मैं नहीं जानता, शास्त्रों में तो यही लिखा है। I only told you what our shastra indicated, मैंने आपको तुम्हें यही बताया है जो शास्त्र में लिखा हुआ है। We left the place, उसके बाद वहाँ से चले आए और रंगा को लेके नरेटर रास्ते में जाने लगा और रास्ते में ही रामा राव का घर भी पड़ता था। रामा राव का घर रास्ते में पड़ता था और दरवाजे पर रत्ना खड़ी थी। तो ऐसे नकली दिखाते हुए कहा नरेटर ने कि अभी मैं कुछ देर में हालचाल लेके आता हूँ। और वो अंदर गया और फिर कुछ देर के बाद बाहर निकल गया और रंगा से कहा कि बड़े आश्चर्य की बात है, ये लड़की जो है रंगा, रत्ना, उसकी शादी नहीं हुई है। किसी ने मुझे ऐसे बेवकूफ़ बनाया था, किसी ने कहा था कि उसका शादी हो गई है और शास्त्री ने जो कहा वो अब सही सिद्ध होने जा रहा है। I can not believe that you have been thinking, लेकिन मुझे नहीं लगता है। श्यामा ने कहा कि रंगा से कहा कि मुझे नहीं लगता है कि तुम शादी के लिए तैयार हो। अब इतना ज़्यादा जो उसने माहौल बना दिया था, उसके बाद पूछ रहा है कि मुझे नहीं लगता है कि तुम शादी के लिए तैयार हो। शादी के लिए तैयार तो था ही। तो उसने कहा I don't know whether anyone else would have been direct, Ranga admitted. There is greater truth in shastra than we imagine. तो रंगा तो मनी मन चाहता था शादी उसकी हो जाए। अब उसका जो भी फिलॉसफी था कि मैच्योर होने पर शादी करेगा, वो सब फेल हो गया। नरेटर ने ऐसा चाल चला कि वो शादी के लिए तैयार हो गया। उसने कहा कि रंगा ने कहा कि जो शास्त्र में लिखा है बहुत सत्य है। इस तरह से दोनों की शादी हो गई। And Shastri was at the well. शाम को शास्त्री कुएं के पास मिला तो नरेटर ने पूछा कि तुम बहुत ज़्यादा बोल रहे थे और what a marvellous shastra, दोनों हंसी मजाक किए कि क्या एक्टिंग किए। What are you saying, ये सब हो गया। मतलब इसके बाद से रंगा और रत्ना की शादी हो गई। अब यहाँ पे ये जो लाइन दिया हुआ, गैप दिया हुआ है, ये काफ़ी साल बाद की स्टोरी है। रंगा और रत्ना की शादी हो गई, उसके बाद से उन दोनों का एक बच्चा भी हुआ जिसका नाम वो श्यामा रखे। तो श्यामा के बर्थडे पर, श्यामा के एक बर्थडे आया और बर्थडे पर वो फिर श्यामा को या नरेटर को इनवाइट करने आए। वो तीन साल का हो गया था। तो Rangappa had come the other day to invite me for dinner. Rangappa, Ranga जो श्यामा को डिनर पे इनवाइट करने आया था, तो पूछा कि क्या बात है, तो उसने कहा श्यामा का बर्थडे है, वो तीन साल का हो गया है। तो कहा कि Shyama, I am not, I am like a dark piece of oil cake. तो श्यामा नरेटर ने कहा कि मैं तो कोयले की तरह काला हूँ और तुम अपने उस प्यारे से बच्चे का नाम श्यामा क्यों रख दिए, बहुत तुम लोग चाइल्डिश कपल हो।
तो I know I know it is English custom. फिर कहा कि हाँ ये इंग्लिश कस्टम है कि जिसको आप पसंद करते हैं उसी का नाम रख देते हैं। तो चूँकि श्यामा नरेटर की वजह से उनकी शादी हुई थी, इसलिए अपने बच्चे का नाम भी श्यामा रख दिए। फिर उसकी वाइफ जो है एट मंथ की प्रेग्नेंट थी और पूछा कि अब खाना कौन पकाएगा, तो कही उसकी सिस्टर अब आ रही है। इस तरह से I went there for dinner. Shyama दौड़ते हुए लाया, श्यामा उस जो छोटा बच्चा था, रंगा का लड़का था, वो आया तो नरेटर ने उसको किस किया और फिर उसको अंगूठी पहनाई। फिर कह रहा है कि allow me to take leave, अब मुझे, मैंने अपनी कहानी बता दी है, उम्मीद है आप बोर नहीं हुए होंगे। तो इस तरह से देखा जाए तो किस तरह से आप देखिए कि किस तरह से बच्चों का माइंड डाइवर्ट करके और एक अच्छा सा माहौल बना करके लड़की को सजा वजा करके और लोग बिठाते हैं और लड़का उसको जानता भी नहीं होता है, तो अरेंज मैरिजेज में फिर ऐसी शादी के लिए तैयार हो जाता है। स्टोरी अगर आपको पसंद आई है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और सब्सक्राइब करें चैनल, ताकि और भी अच्छा वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ। Thank you very much.